नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel पर। और पर्यावरण की जो श्रृंखला मैं चला रहा हूँ उसी में आज हम आगे बढ़ेंगे और आज हम बात करेंगे नेशनल पार्क के बारे में। इसे हम राष्ट्रीय उद्यान कहते हैं। तो राष्ट्रीय उद्यान के बारे में हम कुछ कॉन्सेप्ट बताएंगे, साथ ही साथ कुछ क्वेश्चंस भी हम साथ-साथ कराएंगे। तो मैं उम्मीद करूंगा आपको वीडियो अच्छी लगेगी और आप लोग जो है स्वस्थ होंगे। स्वस्थ रहिए, अच्छे से खूब पढ़िए और एग्ज़ाम की डेट्स जो हैं अब धीरे-धीरे आना शुरू हो गई हैं और आफ्टर चुनाव, चुनाव के बाद और भी तेज़ी से प्रक्रिया और भी तेज़ी से जो है पकड़ेगी। तो इसलिए जो है धीरे-धीरे हर एक वीडियो को देखिए और साथ ही साथ जैसा कि मैं अपने वीडियो में बताता हूँ, एक ब-, बच्चों नोट्स ज़रूर प्रिपेयर किया कीजिए। एक शॉर्ट नोट प्रिपेयर करने से, एक रजिस्टर पे नोट करने से चीज़ें आपको जब लिखेंगे तो 50 टू 60% तो ऐसे ही याद हो जाती हैं। तो याद करने से क्या कहने का मतलब, जब आप लिख लेंगे तो ऑटोमेटिक चीज़ें मैक्सिमम आपको याद ही हो जाएंगी, है ना। अब चूंकि आज का जो हमारा ये वीडियो है, यहाँ से कैसे कैसे क्वेश्चंस बनेंगे ये भी आज मैं चर्चा करने वाला हूँ। तो मैं सब बताऊंगा आज कैसे कैसे क्या चीज़ें हैं। चलिए, तो नेशनल पार्क, इससे पहले की जो बच्चा वीडियो पढ़ी हुई है वो पढ़ी हुई है कंजर्वेशन। तो कंजर्वेशन में मैंने आपको बताया था कि हम दो तरह से कंजर्व करते हैं, है ना। हल्का सा मैं हिस्ट्री पे जाऊंगा। दो तरह से हमने बताया था कंजर्व हम करते हैं, एक होता है इन सिटू और एक होता है एक्स सिटू। एक होता, होता है इन सिटू और एक होता है एक्स सिटू। इन मतलब अंदर और एक्स मतलब हमने बताया था एग्जिट होता है। याद करिए, अगर आपको नहीं याद आ रहा तो प्लेलिस्ट में जाकर के आप वीडियो सर्च कर सकते हैं, वहां आपको वीडियो मिल जाएगी। तो इन सिटू में हमने क्या बताया था, इन सिटू में हमने बताया था कि हम उनको उन्हीं के प्राकृतिक आवास में संरक्षित करते हैं, मतलब प्राकृतिक आवास में, उन्हीं के प्राकृतिक आवास में संरक्षित करते हैं, उसी तरह का उचित वातावरण दे करके उनको हम कंजर्व करते हैं। एक्सिटू में क्या था, एक्सिटू में मतलब एग्जिट होता है, एग्जिट मतलब होता है बाहर निकलना। उसमें एक स्थान से दूसरे स्थान पे क्या होता है बच्चों, स्थानांतरण होता है, मतलब स्थान का चेंजिंग होती है, पोजीशन चेंज होती है। और जैसे मान लीजिए मैंने उसमें एक एग्जांपल भी आपको दिया था कि जैसे मान लीजिए केसर है जम्मू कश्मीर में होता तो उसको यूपी में अगर करना तो उस हिसाब से आपको उसका, अ, जो है एनवायरनमेंट प्रोड्यूस करना पड़ेगा, तभी वो यहाँ पे सर्वाइव कर पाएगा। तो उसी क्रम में हमने, आ, आपको ये भी बताया था कि उसमें नेशनल पार्क, वन्य जीव अभ्यारण्य, ये तमाम चीज़ें आती हैं। तो अब इसमें हम नेशनल पार्क के बारे में बात करने जा रहे हैं। तो राष्ट्रीय उद्यान <clears throat> क्या है, आइए देख लेते हैं। यह वनों और वन्य प्राणियों, यह वनों, यह वनों एवं वन्य प्राणियों, यह वनों एवं वन्य प्राणियों के लिए बनाए गए ऐसे संरक्षित क्षेत्र हैं जहाँ वन्य प्राणी अपने प्राकृतिक वातावरण में मुक्त रूप से रह सकते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी वनों जो जंगल हैं और उसमें रहने वाले जो वन्य प्राणियां हैं उनकी रक्षा के लिए ऐसा सुरक्षित क्षेत्र बनाया जाता है जिसमें वो फ्रीली रह सकते हैं। अगर हम जंगल की बात करें तो जंगल में आप देखेंगे तो एक, एक सर्टेन एरिया आप देख रहे हैं, जब उसके अंदर जा रहे हैं तो वन ही वन है, अंदर क्या है, वन्य प्राणियां हैं जो, जो है इधर उधर घूम रहे हैं, तमाम चीज़ का एक आप देखेंगे, एक, एक आपको दिखेगा कि एक जैव विविधता वाला क्षेत्र आपको वहाँ पे एक दृश्य देखने को वहाँ पे आपको मिलेगा। तो ऐसे जो क्षेत्र होते हैं जहाँ पे आपने ये चीज़ें देखी हैं, तो उसमें आप यह देखते हैं कि किस हिसाब से वहाँ पर जो वन्य प्राणी हैं वो अपना जीवन यापन कर रहे हैं। अच्छा, अब यहाँ से एक क्वेश्चन मुझे समझ में आता है। अब हम ये तो हल्का सा ऑब्जर्व कर चुके हैं कि क्या है नेशनल पार्क है क्या, है ना, नेशनल पार्क है क्या। पर अब हमको यहाँ से दो चीज़ें याद आ रही है कि वन संरक्षण अधिनियम, एक तो याद आ रहा वन संरक्षण अधिनियम, वन संरक्षण अधिनियम। तो बच्चों वन संरक्षण अधिनियम कब का है, 1980 का है, इसको अच्छे से याद करिए। और दूसरा है वन्य संरक्षण अधिनियम, तो वन्य जो है 1972 का है। तो ये दोनों पैरेलल याद करिए। क्यों आया अब, क्योंकि हमारे सिस्टम में आया तो मैंने हम कहा लाइए इसको लिखवा दिया जाए और इसको आप अच्छे से याद कर डालिए। तो वन संरक्षण अधिनियम है और वन्य संरक्षण अधिनियम है, तो दोनों को अच्छे से हम लोग याद करेंगे, ठीक है। <clears throat> वन अस्सी का है और वन्य जो है बहत्तर का है, ऐसे आप सेट कर लीजिए दिमाग में। तो चीजें समझ में आ गई। नेशनल पार्क, अब परीक्षा का प्रश्न समझिए। कुल 105 राष्ट्रीय पार्क हैं, तो वर्तमान में बच्चों कुल 105 नेशनल पार्क हैं। तो संख्या में आ सकता है, आपसे परीक्षा में पूछा जा सकता है कि नेशनल पार्क यानी राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या वर्तमान में बच्चों कितनी है, तो 105 है। जिसमें, जिसमें, जिसमें सबसे पहला जो, जो नेशनल पार्क है वो जिम कॉर्बेट है, जिसकी स्थापना 1936 में की गई थी। तो जिम कॉर्बेट की स्थापना 1936 में की गई थी। ये बच्चों उत्तराखंड में है। कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। इसे अन्य किस नाम से जाना जाता है, ये भी परीक्षा का प्रश्न है। हैली नेशनल पार्क, इसे क्या कहा जाता है? हैली नेशनल पार्क भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ तक हम चीज़ों को जाने, अच्छा लगा। ये आउट क्वेश्चन है, आता ही आता है कि भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा है, तो आप लगाएंगे जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क <clears throat> कहाँ पर है? उत्तराखंड में है। कब स्थापना हुई? 1936 में स्थापना हुई। तो चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। अब नेशनल पार्क बनाने का उद्देश्य क्या है? अगर हम आपसे कहें कि भाई नेशनल पार्क क्यों बनाए जाते हैं, तो हम ये कहेंगे वन संपदा, संपत्ति एवं वन्य जीवों की सुरक्षा करना। वन संपदा, संपत्ति एवं वन्य जीवों की सुरक्षा करना, यानी कि कभी भी नेशनल पार्क जो बनाए जाते हैं उनका पर्पज़ यही होता है जो भी हमारी वन संपदा है, संपत्ति है और उसमें रहने वाले जो वन्य जीव हैं उनकी हम सुरक्षा कर सकें। ठीक है, ऐसा नहीं है कि जा करके जो है उनको कोई हार्म पहुंचा सके या वहाँ पर उपस्थित जो भी प्रजातियां हैं उनको किसी तरह का कोई नुकसान पहुंचा सके, इसलिए जो है उनको कंजर्व किया जाता है। अब एक क्वेश्चन मेरा आपसे है, आप लोग मुझे कमेंट में ये बताएंगे कि ये जो वन्य जीव अभ्यारण्य होते हैं और नेशनल पार्क होते हैं, वन्य जीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान कह लीजिए, तो राष्ट्रीय उद्यान को ही हम नेशनल पार्क कहते हैं, तो इन दोनों में बेसिक अंतर क्या है, ये मेरा आपसे प्रश्न है। कमेंट में इसका आंसर ज़रूर दीजिएगा। मैं फिर क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूँ, नेशनल पार्क और वन्य जीव अभ्यारण्य यानी राष्ट्रीय उद्यान और वन्य जीव अभ्यारण्य में अंतर, मौलिक अंतर क्या होता है, इसका उत्तर आप मुझे कमेंट में देंगे। अब बच्चों इसके आगे, अब इसी क्रम में मैं आगे बढ़ूंगा और हम ये देखेंगे कि जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में कौन-कौन से जो हैं नेशनल पार्क बनाए गए हैं और परीक्षा उपयोगी कौन-कौन से। वैसे तो सभी मैंने परीक्षा उपयोगी ही लिखा है और ये भी बताऊंगा साथ ही साथ क्वेश्चंस कैसे अराइज हो रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं जम्मू कश्मीर की बात करूंगा। तो जम्मू कश्मीर की अगर हम मैं बात करूंगा तो दाचीगाम है। तो दाचीगाम अच्छे से याद करिए, दाचीगाम। अब यहाँ पे लिखिए, क्योंकि अगर लिखेंगे नहीं तो क्योंकि ये फैक्ट है भूल जाएगा। आ, उसके बाद है हेमिस हाई, हेमिस हाई। उसके बाद है सलीम अली, सलीम अली। अब बच्चों जो हेमिस हाई है वो अब लेह में आ गया है, तो ये थोड़ा सा दिमाग रखिएगा। अब ये लेह का पार्ट हो गया, लेह लद्दाख। ठीक है, दाचीगाम जो है अब पूछा गया है, दो तरह से क्वेश्चन पूछा गया है कि दाचीगाम है कहाँ, जम्मू कश्मीर में, और ये किसके लिए जाना जाता है, हंगुल के लिए जाना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कश्मीरी हंगुल के लिए जाना जाता है ये। ठीक है, सलीम अली, सलीम अली एक पक्षी वैज्ञानिक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। सलीम अली एक पक्षी वैज्ञानिक है, तो ये भी एक यहाँ से प्रश्न पूछा गया है। क्लियर है चीज़ें, सारे जो भी आए हैं प्रश्न वो मैंने यहाँ पे बता दिए, खासकर जम्मू कश्मीर से रिलेटेड। तो दाचीगाम हो गया, हेमिस हाई हो गया और Salim Ali. Hemis High is the part of Leh Ladakh. Clear, आगे बढ़ते हैं। हिमाचल प्रदेश, एचपी मतलब क्या हो गया, Himachal Pradesh. Very very important है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसको कर लीजिए। पिन घाटी, कभी कभी वहां आपसे पिन वैली भी पूछ सकता है।
पिन वैली <clears throat> ऐसे लिख देगा, ये लिख दिया पिन और ये लिख दिया वैली, पिन वैली ऐसे भी लिख सकता, कंफ्यूज मत होइएगा। तो पिन वैली यानी पिन घाटी कहाँ पे है बच्चों? हिमाचल प्रदेश में है। पिन घाटी कहाँ पे है बच्चों? हिमाचल प्रदेश में। तो पिन घाटी भी है, खीरगंगा भी है, दोनों हिमाचल प्रदेश में है। पर सबसे ज्यादा क्या याद करोगे? पिन घाटी याद करोगे। क्लियर है चीजें? नेक्स्ट है उत्तराखंड, यूके उत्तराखंड। उत्तराखंड की अगर हम बात करें तो ये है राजा जी, राजा जी जो बागों के लिए जाना जाता है, राजा जी, नंदा देवी, नंदा देवी और फूलों की घाटी, फूलों की घाटी। राजा जी है, नंदा देवी है और फूलों की घाटी है। बच्चों ये तीनों ही कहाँ पे हैं? उत्तराखंड में है। रिपीट करता हूँ, राजा जी, नंदा देवी और फूलों की घाटी तीनों कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। अब सेपरेट क्वेश्चन भी पूछा है कि फूलों की घाटी कहाँ पे है, तो फूलों की घाटी उत्तराखंड में है। तो इसको सेपरेट भी दिमाग में बैठा लो कि फूलों की घाटी कहाँ है बच्चों? उत्तराखंड में है। नेक्स्ट राजस्थान, जो कि हमारा पश्चिम में पड़ता है, पश्चिमी हमारा प्रदेश है राजस्थान। तो यहाँ पर है केवलादेव, तो केवलादेव और सरिस्का, तो केवलादेव और सरिस्का जो है बच्चों ये राजस्थान में है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है गुजरात। उसी के जस्ट नीचे गुजरात जो है गिर, गिर वन यहाँ पाए जाते हैं, गिर। तो गिर जो है वो किसके लिए जाना जाता है? एशियाई बब्बर के लिए जाना जाता है। तो ये इंपॉर्टेंट है। आया है प्रश्न, जो गिर है वो किसके लिए जाना जाता है बच्चों? एशियाई बब्बर के लिए जाना जाता है। ठीक है, तो गुजरात में गिर कहाँ पे है? गुजरात में है। नेक्स्ट है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में बच्चों दो चीज़ें याद रखनी है, एक गूगामल याद रखना और दूसरा संजय गांधी। तो गूगामल जरूर याद रखिएगा, गूगामल, गूगामल आया हुआ प्रश्न है, तो गूगामल आपको याद रखना है, बहुत अच्छे से याद रखना है। गूगामल और संजय गांधी महाराष्ट्र में पाए जाते हैं। अब उसी के नीचे देखिए छोटा सा स्टेट है गोवा। गोवा में महावीर है, महावीर नेशनल पार्क कहाँ पे है? गोवा में है। ठीक है, महावीर नेशनल पार्क कहाँ है बच्चों? गोवा में। फिर नेक्स्ट है कर्नाटक। तो कर्नाटक में बांदीपुर है, बन्नरघट्टा है और नागरहोल है। अब इसमें बन्नरघट्टा से एक सेपरेट क्वेश्चन बनता है, ये तितली के लिए है, ये तितली उद्यान है। किस कौन सा उद्यान है? तितली उद्यान है। तो कर्नाटक में तीन बच्चों कौन कौन से हो गए? बांदीपुर हो गया, बन्नरघट्टा हो गया और नागरहोल हो गया। बांदीपुर हो गया, बन्नरघट्टा हो गया और नागरहोल हो गया। बन्नरघट्टा जो है वो तितली उद्यान है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है केरला। तो केरला में आप देखेंगे तो पेरियार है और शांत घाटी है, बहुत इंपॉर्टेंट है, पेरियार है। तो पेरियार कहाँ पे है बच्चों? केरल में है। और शांत घाटी भी कहाँ पे है? केरल। ये दोनों ही केरल का पार्ट है। कहाँ पे है केरल? देखिए मैप पे कुछ ऐसे जब आप देखोगे तो ये आपका पड़ता है केरल।
ये है केरल, ठीक है। और यहाँ आपका पड़ता है तमिलनाडु, ठीक है। और पूर्वी घाट और पश्चिम घाट जहाँ मिलते हैं तो वहीं पे है नीलगिरी की पहाड़ियाँ, जिसकी ऊंची चोटी है दोदा बेटा। और दक्षिण भारत की सबसे अगर देखेंगे तो अन्ना, दक्षिण भारत सबसे ऊंची, तो उसी के जस्ट नीचे अन्नामलाई की श्रेणियाँ, अन्नामलाई की अनाईमुडी सबसे ऊंची चोटी है। तो केरला में बात करें तो केरला में पेरियार है और शांत घाटी है। सेपरेट क्वेश्चन बना हुआ है, शांत घाटी कहाँ पे है? केरला में है। चलिए अब इधर आ जाते हैं। आंध्र प्रदेश में कौन सा है? पापी कोंडा है। याद करिए पापी कोंडा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में है। पापी कोंडा कहाँ है बच्चों? आंध्र प्रदेश में है। छत्तीसगढ़ में इंद्रावती है और कांगेर है। <clears throat> छत्तीसगढ़ में इंद्रावती है और कांगेर है। इंद्रावती बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंद्रावती छत्तीसगढ़ में है। ओडिशा, ओडिशा में भीतरकनिका सिमलीपाल है। सिमलीपाल बराबर पूछा जाता है, सिमलीपाल कहाँ पे है? ओडिशा में। सिमलीपाल बच्चों कहाँ पे है? ओडिशा में। वेस्ट बंगाल की अगर हम बात करें तो सुंदरवन है और जल्दापारा है। सुंदरवन बहुत पुराना हो गया है, अब जल्दापारा पे फोकस करिएगा, आ सकता है। मणिपुर में केबुल लामजाओ, केबुल लामजाओ तैरता हुआ है नेशनल पार्क, ध्यान दीजिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। केबुल लामजाओ मणिपुर, केबुल लामजाओ कहाँ है? मणिपुर, पूर्वोत्तर का ये स्टेट है मणिपुर। नागालैंड, नाग, नागालैंड में इंटांकी नेशनल पार्क है, नागालैंड में इंटांकी है। और साथ ही साथ आपको ये भी याद रखना है कि नागालैंड एक ऐसा भारतीय राज्य है जिसकी राजभाषा अंग्रेजी है, तो ये भी आपको याद रखना है, राजभाषा यहाँ की अंग्रेजी है। उसके बाद है अरुणाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश सबसे पूर्वी प्रदेश, नाम दफा वहीं पे ही है। झारखंड में बेतला है, बेतला पार्क कहाँ है? झारखंड में। यूपी में दुधवा नेशनल पार्क लखीमपुर खीरी में है। मध्य प्रदेश में कान्हा है, पेंच है, बांधवगढ़, बहुत इंपॉर्टेंट है। कान्हा 1955 का बाघों के लिए जाना जाता है, पेंच और बांधवगढ़। तो कान्हा पेंच बांधवगढ़, कान्हा पेंच बांधवगढ़ कहाँ बच्चों? एमपी में है। बिहार में वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य है। वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? बिहार में। याद करिए, वाल्मीकि वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? बिहार में है। असम में क्या है? असम में काजीरंगा है और मानस है। असम में दो हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। काजीरंगा असम, ये काजीरंगा असम है और मानस असम है। तो मानस असम में ये बाघ के लिए जाना जाता है, ये प्रश्न पूछा गया है। और काजीरंगा असम में ये एक सींग वाले गेंडे के लिए जाना जाता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। असम में दोनों ही दो अलग अलग चीज़ों के लिए जाने जाते हैं। काजीरंगा असम में एक सींग वाले गेंडे के लिए, मानस असम में बाघ के लिए। भूलना नहीं है, भूलना नहीं है। काजीरंगा एक सींग वाला गेंडा वहां जा पाया जाता है और मानस में बाघ पाया जाता है। सिक्किम में, सिक्किम ध्यान दीजिएगा, Sikkim, Sikkim, Sikkim Kanchenjunga, Kanchenjunga very important, Kanchenjunga Sikkim. Sikkim में कौन सा नेशनल पार्क है? कंचनजंगा नेशनल पार्क है। सिक्किम में कौन सा नेशनल पार्क है? कंचनजंगा। कंचनजंगा सिक्किम में है। साथ ही साथ सिक्किम एक ऐसा भारतीय राज्य है जो तीन तरफ से अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से घिरा हुआ है, नेपाल, भूटान और चाइना। ध्यान रहेगा, नेपाल, भूटान और चाइना, नेपाल, भूटान और चाइना, नेपाल, भूटान और चाइना। साथ ही साथ सिक्किम में ही योजना है one family one government job, one family one government job Sikkim में ही है। साथ ही साथ सिक्किम में एक, एक फैक्ट और आपको याद होना चाहिए, सिक्किम में ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक क्या कहते हैं, ऑर्गेनिक एग्रीकल्चर करने वाला सिक्किम जो है वो आपका पहला राज्य है, यानी जैविक राज्य कह सकते हैं। ये क्या है? जैविक राज्य है। नेक्स्ट है अंडमान निकोबार। अंडमान निकोबार में माउंट हैरियट और सैंडल पीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी सैंडल पीक है। तो माउंट हैरियट और सैंडल पीक कहाँ है? अंडमान निकोबार। माउंट हैरियट और सैंडल पीक बच्चों कहाँ है? अंडमान निकोबार में, अंडमान निकोबार में है। तो नेशनल पार्क की ये जो मैंने वीडियो बनाई, खासकर ये ये जो सेक्शन मैंने अभी आपको बताया और साथ ही साथ कुछ और फैक्ट जो मैंने कवर किए हैं बच्चों, इस पे जरूर फोकस कीजिएगा वरना काम हो जाएगा गड़बड़। इसलिए इसको बार बार लिख करके और कुछ कोड से आप अपने इसको याद करिए अच्छे से, और साथ ही साथ यहाँ जो मैंने चीज़ें जो बताई इसको भी आप फोकस करिएगा। क्यों नेशनल पार्क बनाएंगे, क्या है इसका उद्देश्य, ये सब जो मैंने बताया ये सब आपको फैक्ट पता होना चाहिए, कॉन्सेप्ट भी पता होना चाहिए। और ये क्वेश्चन जो आते हैं, कम से कम आए हुए क्वेश्चन तो मत ही गलत करो भाई, जो नए बनते हैं तो सबसे गलत होंगे, है ना। तो जब आए हुए क्वेश्चन गलत होंगे तो आपकी प्रोबेबिलिटी कम होगी एग्जाम में होने की, इसलिए एकदम इसको अच्छे से पी जाइए, है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।